नमस्कार दोस्तों, welcome to BYJU'S Government Exam Prep channel. दोस्तों आज हम लोग डेली Current Affairs में डिस्कस करेंगे 1st August 2021 के न्यूज़पेपर में से, जो कि आपके आगामी exam CHSL, combined graduate level, Delhi police, CPOSI, NTPC, intelligence bureau, PET and other state services exam के साथ साथ बैंकिंग अवेयरनेस के लिए भी यह हेल्प करेगा। तो आइए एक एक करके डिस्कस करते हैं। Now we have to discuss about national affairs, यानी फर्स्ट सेगमेंट है ये। तो नेशनल अफेयर्स में mission be an exporter launched in Rajasthan. दोस्तों जैसा कि आपको पता है Rajasthan भारत का सबसे बड़ा area wise, according to area it is largest state in India, यानी भारत का सबसे बड़ा राज्य है क्षेत्रफल के आधार पर। तो Rajasthan ने लॉन्च किया है मिशन निर्यातक बनो। तो the Rajasthan government is focusing on increasing exports, यानी निर्यात पर उसका प्रमुख फोकस है। For this not only the big enterprises are being focused as well as preparations are being made to strengthen the MSME units, यानी लघु एवं मध्यम उद्योगों को भी सबल बनाने की तैयारी है, न कि सिर्फ बड़े उद्योगों पर ध्यान दिया जा रहा है। For this mission exporter has been launch in Rajasthan. इसी को देखते हुए Rajasthan में मिशन निर्यातक बनो लॉन्च किया गया। Its objective is to increase the export prospects of Rajasthan jewellery, handicraft, garment, stone, mineral, food processing and other sector, यानी इन सभी क्षेत्रों में, चाहे वहां पर Rajasthan का मकराना का पत्थर हो या जो है मिनरल्स भी वहां बहुत सारे पाए जाते हैं, ज्वेलरी, हैंडीक्राफ्ट, इन सब में संभावनाओं को बढ़ाना है। तो इसके जरिए जो है unit get special status through the mission. Along with this, many help related to policy, relief, government grants, loan, advice, information about new market, contact with embassies will now be done by the Rajasthan government. तो इस तरह से दूतावासों से भी संपर्क कर रही है Rajasthan सरकार। तो इन Rajasthan 2020-21 export business भी 52,764.31 करोड़ फ्रॉम Rajasthan, यानी 2020-21 में बावन हजार सात सौ चौसठ दशमलव इकतीस करोड़ रुपए का निर्यात कारोबार हुआ था। तो चालू वित्त वर्ष में इसे 60,000 करोड़ रुपए के पार करने की कोशिश है इस स्टेट गवर्नमेंट की।
तो इस तरह से यहाँ पर हमने बताया इन सब क्षेत्रों पर, चाहे वह मेटल हो, स्टोन हो, इंजीनियरिंग गुड्स हो, हैंडीक्राफ्ट हो, रेडीमेड गारमेंट हो, केमिकल, कॉर्पोरेट, प्लास्टिक उत्पाद बड़ी संख्या में यहाँ से निर्यात किए जाते हैं। तो दोस्तों वर्तमान में सालाना 300 करोड़ रुपए की ग्रोथ दर्शा रहे सेक्टर में, अब 1000 करोड़ रुपए से अधिक की तेजी लाने का प्रयास सरकार करेगी। तो if this mission is successful then not only export from Rajasthan will increase but tourism, employment and industrial sector will also develop. यानी आप देख सकते हैं कि टूरिज्म का एक बहुत ही अनुकूल राज्य है। यहाँ पर टूरिज्म से भी बहुत सारे, हालांकि लॉकडाउन की अवस्था में यहाँ पर अभी थोड़ा सा टूरिज्म कमजोर हुआ है, लेकिन विश्व के अनेक देशों से लोग यहाँ की कला और संस्कृति की ओर आकर्षित होते हैं। दोस्तों राजस्थान, इसकी कैपिटल जयपुर है, इसे पिंक सिटी भी कहा जाता है। यहाँ के गवर्नर कलराज मिश्र हैं और अशोक गहलोत हैं यहाँ के मुख्यमंत्री। अब बढ़ते हैं दोस्तों, Gujarat famous Tarnetar fair cancelled this year due to COVID nineteen. यानी दोस्तों कोविड नाइनटीन की वजह से गुजरात का प्रसिद्ध तरनेतार मेला जो था वह रद्द कर दिया गया है। पिछले वर्ष भी कोविड नाइनटीन की वजह से इसे रद्द कर दिया गया था। तो यह तरनेतार जो मेला है which attracts a large number of tourist from India and abroad, यानी विदेशी पर्यटक भी यहाँ पर आते हैं और इस साल लगातार दूसरे साल इसे आयोजित नहीं किया जा रहा है। The annual fair is held annually for three days in August September. तो यह वार्षिक मेला अगस्त सितंबर में त्रिनेश्वर महादेव जो मंदिर है वहां, यह किस गांव में है? तरनेतर गांव में है, यह आयोजित किया जाता है। तो इस तरह से कोविड नाइनटीन जो गाइडलाइन है कि 400 पीपल से अधिक एकत्र नहीं हो सकते हैं, हालांकि मंदिर में जाकर के पूजा की जा सकती है, लेकिन भीड़ 400 से ज्यादा नहीं हो सकती। यही कारण है कि इस मेले का आयोजन नहीं हुआ है। अब थोड़ा सा गुजरात के बारे में जान लीजिए। इसकी कैपिटल गांधीनगर है और यहाँ के गवर्नर आचार्य देवव्रत हैं और मुख्यमंत्री विजय रूपानी साहब हैं। अब बढ़ते हैं दोस्तों इंटरनेशनल अफेयर्स में। समोआ बहुत ही छोटा सा देश है, प्रशांत महासागर में स्थित देश है। Samoa confirms scrapping of China funded port project, यानी समोआ ने चीन द्वारा वित्त पोषित बंदरगाह परियोजना को रद्द करने की पुष्टि की है। इस तरह से चीन के मंसूबे पर पानी फिर गया है, क्योंकि चीन इस समोआ को स्ट्रेटेजिक पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही महत्वपूर्ण समझ रहा था। ऐसे में समोआ ने चीन को झटका दे दिया है और यह ऑस्ट्रेलिया से थोड़ी दूर में ही स्थित है। दुनिया का उनतीसवां सबसे छोटा देश है, यानी यह विश्व का सबसे 29th small country in the world. The Prime Minister of Samoa has confirmed that She has, यहाँ पर इसको ठीक कर लीजिएगा, she has decided to cancel the port project being built with Chinese money. तो इस तरह से चीन के पैसों से बनाए जा रहे पोर्ट को रद्द करने का फैसला ली है। और चीन का जो समोआ के प्रांत राष्ट्र प्रशांत महासागर में एक प्रमुख व्यापारिक रूट पर कब्जा करने का था, यानी चीन का जो मंसूबा था वह इसी पैसिफिक ओशियन के माध्यम से एक ट्रेड रूट डेवलप करने का था। तो इस तरह से यहाँ थोड़ा सा मानचित्र में आप देख सकते हैं, यह इंटरनेशनल डेट लाइन है, यह समोआ है, इसकी कैपिटल आपिया है, याद रखेंगे ए पी आई ए। तो यह जो है Samoa tourism, fish, coconut product are dependent on export, यानी नारियल, पर्यटन, मछली आदि के निर्यात पर निर्भर है। People here send a large amount of money to Samoa by doing job in countries around the world, यानी विश्व दुनिया भर के देशों में नौकरी पर वहां से बड़ी मात्रा में पैसा समोआ भेजते हैं। और यहां पर यह कह सकते हैं वह इस पोर्ट के सहारे प्रशांत महासागर में अमेरिकी प्रभुत्व को भी चुनौती देने की कोशिश में जुटा था। कौन? चीन। यहीं पर आप देख रहे हैं ना, ये हवाई, यह अमेरिका का प्रांत है, पचास प्रांतों में से एक, इसकी कैपिटल होनोलुलु है। और यहीं पर देखिए इसके नजदीक न्यूजीलैंड एंड ऑस्ट्रेलिया है, और ऑस्ट्रेलिया से भी वर्तमान में बात की जाए तो चीन के संबंध अच्छे नहीं हैं। तो ऐसे में समोआ के पश्चिम में अमेरिकन समोआ द्वीप है, जहां अमेरिकी नौसेना का जंगी जहाज हमेशा तैनात रहते हैं। हालांकि अमेरिका ने समोआ पर थोड़ा सा इंटरेस्ट कम किया, इसी का फायदा उठाते हुए चीन यहां पर अपना आधिपत्य जमाने का प्रयास किया। तो इस तरह से समोआ में दखल क्यों देना चाह रहा है चीन? तो यह हांगकांग के क्षेत्रफल से थोड़ा सा ही बड़ा है, 2842 किलोमीटर स्क्वायर में यह फैला है, जबकि हांगकांग 2754 स्क्वायर किलोमीटर है। तो due to the important strategic position in the Pacific Ocean, यानी प्रशांत महासागर में रणनीतिक स्थिति के कारण, मजबूत स्थिति के कारण अपने दे, इस देश पर वह प्रभाव स्थापित करने के लिए वह लगातार प्रयासरत है। और चीन का ऑस्ट्रेलिया के साथ विवाद भी है, यही कारण है कि समोआ पे अपना वह बेस बनाना चाहता है। तो ऐसे में अगर समोआ को भी चीन ने श्रीलंका और पाकिस्तान की तरह कर्ज देकर अपना शागिर्द बना लिया तो यह उसकी बड़ी कूटनीतिक सफलता मानी जाएगी। समोआ एक तरह से देख सकते हैं कि अमेरिका और चीन के बीच मोहरा बना हुआ है, यानी दो महाशक्तियों का, वर्ल्ड्स टू सुपर पावर, यानी the Samoa remains a pawn between the world's two super power. और due to American Samoa, if China's influence in Samoa increase, then it will be a direct threat to Washington.
यानी अगर चीन प्रभाव बढ़ाता है अपना तो यह वाशिंगटन के लिए सीधा खतरा होगा। In such a situation Samoa's new prime minister Fiame Naomi Mata'afa, ये लेडीज हैं, प्राइम मिनिस्टर हैं, वह केवल उन निवेशों को स्वीकृति देंगी जिनका उनके देश के लिए स्पष्ट लाभ होगा। तो इस तरह से अभी पूरी तरह से बंद नहीं की हैं। अब दूसरी जो महत्वपूर्ण इंटरनेशनल रिलेशन में खबर है, 36 edition of India Indo CORPAT, यानी इंडिया इंडो कॉर्पेट का यह 36वां संस्करण है दोस्तों। तो यह 2002 से साल में दो बार यह कॉर्पेट जो होता है संस्करण, यह साल में दो बार आयोजित किया जाता है। इसमें भारत और इंडोनेशिया के बीच कॉर्पेट का यह 36वां संस्करण अभी 30 और 31 जुलाई को इंडियन ओशियन यानी हिंद महासागर में आयोजित किया गया। तो इस तरह से India and Indonesia have been conducting coordinated patrols along the international maritime boundary line twice a year since 2002, यानी 2002 से अंतर्राष्ट्रीय समुद्री रेखा पर समन्वित गश्ती कर रहे हैं। भारतीय नौसैनिक जहाज जिसका नाम क्या है, सरयू है, यह जो है एक स्वदेश निर्मित अपतटीय गश्ती पोत है जो कि 30-31 जुलाई तक इंडोनेशिया के नौसेना के जहाज के आर आई बंग टोमो के साथ यह गश्त किया, एक्सरसाइज किया। तो इस तरह से कॉर्पोरेट नौसेनाओं के बीच समझ और अंतःक्रियाशीलता बनाने में मदद करते हैं और अवैध गैर रिपोर्टेड अनियमित मछली पकड़ने, मादक पदार्थों की तस्करी, समुद्री आतंकवाद, इन सब पर भी कह सकते हैं इस पर कंट्रोल होगा इसके माध्यम से। तो the 36 edition of India Indo CORPAT aim to strengthen maritime cooperation between the two navies and forge stronger bonds of friendship. और in line with the government of India SAGAR, ये भी याद रखना, इसका full form security and growth for all in the region, जिसे सागर कहते हैं। तो सागर विजन भी यहां पर पूरी तरह से कह सकते हैं प्रासंगिक दिखता है। तो सागर का मुख्य उद्देश्य ही है कि समुद्री सुरक्षा को मजबूत बनाना। तो यहां पर देख सकते हैं ये इंडियन ओशियन है, इधर पैसिफिक, इंडो पैसिफिक या इंडोनेशिया और इधर इंडिया। तो यहां पर इंडियन ओशियन में यह एक गश्त लगा रहा है। अब बढ़ते हैं दोस्तों important scheme commission and committees में। आज फिर हम लोग इंपॉर्टेंट कमीशन इंक्वायरी कमेटीज की बात करेंगे। तो महाजन कमेटी, इसका संबंध चीनी उद्योग से है, शुगर इंडस्ट्री से। माशेलकर समिति का संबंध ऑटो फ्यूल पॉलिसी से है। मीरा सेठ कमेटी का संबंध डेवलपमेंट ऑफ हैंडलूम हथकरघा से है। UK Sharma committee role of NABARD in RRB and Shah committee reform non banking financial companies. और पारिख समिति का संबंध है इंफ्रास्ट्रक्चर फाइनेंसिंग। खुसरो समिति का संबंध है एग्रीकल्चर क्रेडिट सिस्टम। और मालेगाम समिति का संबंध है reform in primary market and restructuring of UTI. And Malhotra committee का संबंध है comprehensive profile of the insurance sector. And J J Iranian committee का संबंध है company law reform.
कानून लॉ सुधार से संबंधित है, यह भी पॉइंट ध्यान रखेंगे। अब बढ़ते हैं various national international personality news में। Vice Admiral Ghormade takes charge as Vice Chief of Indian Navy, यानी वाइस एडमिरल घोरमडे ने भारतीय नौसेना के उप प्रमुख के तौर पर प्रभार संभाला है। तो navigation and direction specialist, इनके बारे में कहा जाता है ये नौवहन एवं दिशा विशेषज्ञ हैं। Vice admiral S M Ghormade ने भारतीय नौसेना के उप प्रमुख के तौर पर यह जो है प्रभार संभाला है। तो Admiral Ghormade has extensive operational experience on frontline warship of the Indian Navy, including commanding the guided missile ship INS Brahmaputra, submarine rescue ship INS Nishank and anti-tunnel ship INS Alleppey. इन सब की कमान उन्होंने संभाली हुई है। तो इस तरह से वाइस एडमिरल जी अशोक कुमार की जगह लेंगे जो 39 इयर्स के बाद वह सेवानिवृत्त हुए हैं, रिटायर हुए हैं। वाइस एडमिरल घोरमडे साहब राष्ट्रीय रक्षा अकादमी खड़कवासला से जो है के विद्यार्थी रहे हैं और 1984 में यह कह सकते हैं कमीशन हुए थे। अब बढ़ते हैं दोस्तों बुक्स एंड अवार्ड्स में। Mumbai-based Illustrator Anand Radhakrishnan Wins Prestigious Eisner Award. दोस्तों इलस्ट्रेटर का मतलब होता है सचित्र, चित्र बनाने वाला आर्टिस्ट। हाँ, तो मुंबई के विजुअल आर्टिस्ट और इलस्ट्रेटर आनंद कृष्ण राधाकृष्णन ने Will Eisner comic industry award को जीता है। तो इस तरह से the Indian artist won the best painter multimedia artist award for his work in UK based author Ram V's graphic novel Blue in Green, ये भी पॉइंट याद रखिएगा। तो इस तरह से राधाकृष्णन ने ब्रिटेन के एक अन्य रंगकर्मी जॉन पियर्सन के साथ इस पुरस्कार को साझा किया है। और दोस्तों यह पुरस्कार दुनिया में कह सकते हैं कि इस अवार्ड को कॉमिक की दुनिया में ऑस्कर के बराबर माना जाता है। 1988 में यानी 1987 में कॉमिक्स के लोकप्रिय किर्बी अवार्ड के बंद होने के बाद अमेरिकी कॉमिक्स संपादक डेव ओलब्रिच द्वारा 1988 में आइजनर अवार्ड की स्थापना की गई और इस तरह से आइजनर्स का नाम प्रसिद्ध लेखक और कलाकार विल आइजनर के सम्मान में रखा गया है। तो इस तरह से इसमें 32 जो है कैटेगरीज रही हैं, ये भी ध्यान रखेंगे। और पुरस्कारों की घोषणा हर साल सैन डियागो कॉमिक कॉन में की जाती है। अब बढ़ते हैं दोस्तों banking and finance related news में। Commercial export to grow by 6.9% in 2021-22 India rating. तो India Ratings के हिसाब से 2021-22 में वाणिज्यिक निर्यात 6.9 फीसदी बढ़ेगा। तो India Rating and Research said overseas outbound shipment from India have been doing poorly for some time, which may benefit from a favorable trade growth outlook for 2021. तो यानी कह सकते हैं कि विदेश भेजे जाने वाले शिपमेंट कुछ समय से खराब चल रहा है, जिससे 2021 के अनुकूल व्यापार वृद्धि परिदृश्य का लाभ मिल सकता है। तो with this India exports can strengthen its position after trading in first quarter of this financial year. तो इस तरह से कह सकते हैं पहली तिमाही में हुए कारोबार के बाद अपनी स्थिति मजबूत कर सकता है। According to the agency analysis there are also some of the top 10 major export centre of India's commodity which are expected to see a strong increase in import during 2021. तो इस तरह से India Ratings रिपोर्ट के मुताबिक नॉर्थ अमेरिका में स्थित यूएस, यूरोप में स्थित UK, Belgium, Germany, Italy and Netherland में भी आयात में पिछले साल की तुलना में 11.4%, 8.4% की वृद्धि की संभावना है। तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि India rating expects commercial export to grow by 6.9% in, in financial year 22, while it was negative 12.5% in 21 and negative 6% in 20, लेकिन 22 में बढ़ने का अनुमान लगाया जा रहा है। तो इस तरह से इसे ध्यान रखेंगे। अप्रैल जून में भी दूसरी लहर के बावजूद भी निर्यात व्यापक रूप से अप्रभावित रहा है। हालांकि मई के दौरान आयात में अस्थायी रूप से थोड़ा सा सुस्ती देखी गई। अब बढ़ते हैं दोस्तों स्पोर्ट न्यूज में। Jamaica, उसैन बोल्ट का नाम सुना होगा, वहीं से तेज धावक, यहां से धावक बहुत अच्छे निकलते हैं। तो Jamaican won all the three medals in the 100 metre. सोचिए 100 मीटर की जो प्रतियोगिता थी, गोल्ड, सिल्वर एंड ब्रॉन्ज तीनों मेडल जमैकन जीते हुए हैं। तो यहां पर ध्यान रखेंगे जमैकन्स की जो एलेन थॉम्पसन हेरा ने महिलाओं की 100 मीटर फर्राटा दौड़ में फ्लोरेंस ग्रिफिथ जॉयनर की 33 ईयर ओल्ड पुराने ओलंपिक रिकॉर्ड को तोड़ दिया है। तो उन्होंने 10.61 सेकंड में ही यह रिकॉर्ड को बनाया है, जबकि इससे पहले 1988 में सियोल ओलंपिक में 10.62 का रिकॉर्ड था ग्रिफिथ जॉयनर का। अब कौन हो गई हैं? एलन थॉम्पसन हेरा, ये भी Jamaica की हैं। और इनके साथ साथ याद रखेंगे शैली एंड फ्रेजर प्राइस मात्र 0.13 सेकंड के अंतर से यह पिछड़ी हैं थॉम्पसन हेरा से, और इस तरह से इनको सिल्वर मेडल मिला। और ब्रॉन्ज मेडल शेरिका जैक्सन उन्हीं के देश की हैं, यानी तीनों यह अवार्ड उन्होंने जीता। और अब बात करते हैं Indian women's hockey team on the Vandana hattrick. Vandana की हैट्रिक से जीता भारतीय महिला हॉकी टीम। दोस्तों उन्होंने 3 गोल किया, ऐसा करने वाली पहली महिला खिलाड़ी बन गई हैं, पहली भारतीय महिला खिलाड़ी जिन्होंने ओलंपिक के किसी मैच में हैट्रिक जमाया हो। हालांकि 1984 के बाद किसी भारतीय ने ओलंपिक में हैट्रिक नहीं लगाई। तो 1984 के ओलंपिक में पुरुष हॉकी खिलाड़ी विनीत शर्मा ने गोल की हैट्रिक लगाई। तो इस तरह से यह जो है भारतीय, इसमें हम दो न्यूज को मिक्स कर दिए हैं। कल की भी न्यूज वह वंदना की वजह से जीती थी, साउथ अफ्रीका को हराई थी। ऐसे में क्वार्टर फाइनल पहुँचने के लिए जो कंडीशंस थी कि ब्रिटेन आयरलैंड को हराएगा या ड्रॉ खेलेगा तभी भारत क्वार्टर फाइनल में प्रवेश करेगा, तो ब्रिटेन ने आयरलैंड को हरा दिया है। ऐसे में इकतालीस साल बाद भारत की महिला टीम ओलंपिक में भाग लेगी नहीं, यानी 1980 में मॉस्को ओलंपिक के सेमीफाइनल में भारतीय महिला टीम पहुँची थी। तो इस तरह से भारतीय महिलाएँ अंतिम आठ में पहुँच गई हैं भारतीय महिला टीम, और दो अगस्त यानी कल ऑस्ट्रेलिया के साथ इस टीम का भिड़ंत होगा। अब बढ़ते हैं दोस्तों इंपॉर्टेंट डेज में। इंटरनेशनल फ्रेंडशिप डे है दोस्तों, आज हम सब लोग मित्रता दिवस मना रहे हैं पूरा विश्व, और भारत इस बार एक अगस्त को मना रहा है। जनरली जो है फर्स्ट रविवार को, अगस्त के पहले रविवार को यह मनाया जाता है। तो it is a special occasion that celebrate the bond of friendship and the precious bond of togetherness between people. तो इस साल यह भारत में एक अगस्त को मनाया जा रहा है, यह दुनिया के अन्य हिस्सों में तीस जुलाई को भी मनाया जाता है। तो दोस्तों जॉयस हॉल द्वारा शुरू किया गया था और 1958 in Paraguay as international friendship. यहाँ पर ये पॉइंट इसको थोड़ा सा ठीक कर लीजिएगा, ये इसके ऊपर रहेगा, ये यहाँ पर। तो यह जो है फ्रेंडशिप डे पहली बार 1958 में पराग्वे में अंतर्राष्ट्रीय मैत्री दिवस के रूप में मनाया गया था और it was started by Joyce Hall, the founder of the Hallmark card in 1930। यानी यह जॉयस हॉल द्वारा शुरू किया गया था कब? 1930 में ही, लेकिन मनाया कब गया? 1958 में। तो यह इसको प्लीज ठीक कर लीजिएगा। The United Nations marked Winnie the Pooh as the ambassador of friendship in 1988 और 2011 में संयुक्त राष्ट्र ने अंतर्राष्ट्रीय मित्रता दी, ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसे याद रखिएगा। और उन्नीस सौ सत्तानवे में संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा इसे जो है एडॉप्ट कर लिया गया। अब बढ़ते हैं दोस्तों let us talk about some important fact में। पुर्तगीज के बारे में हमने जाना, डच के बारे में जाना, अंग्रेज के बारे में, और सबसे अंतिम जो यूरोपीय व्यापारी थे वो फ्रांसीसी ही थे। The French East India Company was establish in 1664 AD during the Louis 16, यानी लुइस सोलहवें के शासनकाल में भारत के साथ व्यापार करने के उद्देश्य से की गई थी। The French established the first factory at Surat in 1668 AD and another factory at Masulipatnam in 1669, यानी पहली फैक्ट्री सूरत में स्थापित किया और 1669 में मसूलीपत्तनम में भी एक और फैक्ट्री को स्थापित किया। तो इस तरह से सोलह में बंगाल के मुगल सूबेदार ने फ्रांसीसियों को चंद्रनगर में भी बस्ती बनाने की अनुमति दे दी। And in 1674 AD the French obtain the village of Pondicherry, जिसे अभी पुदुचेरी कहा जाता है, from the Sultan of Bijapur and establish a prosperous city which later became the main centre of the French in India. यानी यह जो है फ्रांसीसियों का प्रमुख केंद्र बनकर उभरा और धीरे-धीरे फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी ने माहे, कराईकल, बालासोर, कासिम बाजार में भी अपनी बस्तियां स्थापित कर ली। और from coming to India till 1741 AD the main objective of the French like the British was purely commercial. यानी कह सकते हैं इनका भी उद्देश्य यही था वाणिज्यिक, यानी व्यापार के दृष्टिकोण से ये लोग आए थे। तो फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी ने 1723 में यनम, 1725 में मालाबार तट पर माहे और 1739 में कराईकल पर कब्जा किया। इसीलिए देखिए पौंडीचेरी अभी भी क्या है, यनम यह आंध्र प्रदेश में है, मालाबार यह माहे जो है मालाबार तट पर है, और यहाँ चेन्नई मतलब तमिलनाडु में पुदुचेरी एंड कराईकल है। ये चार डिस्ट्रिक्ट हैं अभी भी। तो इस तरह से 1741 में जोसेफ डुप्ले का नाम सुना होगा, फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी का गवर्नर बनाया गया और वह जो है आया यहाँ पर। तो इस तरह 1744 में ब्रिटिश अफसर रॉबर्ट क्लाइव भारत आया, जिसने डुप्ले को पराजित किया और इस पराजय के बाद 1754 में डुप्ले वापस चला गया। तो इस तरह से फिर धीरे-धीरे क्या है, अंग्रेजों का पूरी तरह से आधिपत्य जमता चला गया। हालांकि फ्रांसीसी जो है 1954 में पुदुचेरी अलग हुआ, जो है वहां से संधि की गई और इसको हटाया गया। तो इस तरह से सबसे पहले पुर्तगीज आए थे और सबसे लास्ट में 1961 में गोवा को मुक्त कराया गया था पुर्तगालियों से। तो इससे इस तरह से 15 अगस्त 1947 को ब्रिटिश जो है यहाँ से गए, भारत स्वतंत्र हुआ। अ, 1954 में फ्रांसीसी गए और 1961 में पुर्तगालियों को यहाँ से हटाया गया। तो यह पॉइंट थे। अब आते हैं दोस्तों आप लोगों के सेक्शन में, जो कि बहुत ही अच्छा उत्तर दे रहे हैं। आज उत्तर देने वालों में हैं सूरज उपाध्याय, पूर्णिमा जायसवाल, मिली, एस के, नीरज यादव, अमित, राजवीर राजा, त्रिवेणी बघेल, साई तेजा डुग्गी, निशा कुमारी, स्वप्निका सिंह, स्नेहा शर्मा, हिमांशु तिवारी, doctor B L Dewangan, Suman Dutta, Muskan Harun Sheikh, Vinod Jaiswal, Nitish Farkade, Renu Bala, Sandeep Yadav, Archi Tiwari, Swagatika Dalai, MG current. इतने लोगों ने कमेंट और उत्तर दोनों दिया है। आशा करता हूं कि आज और ज्यादा से ज्यादा लोग उत्तर देंगे। तो आप लोगों के सामने आज पहला क्वेश्चन है, the famous Tarnetar fair is celebrated in which state? यानी प्रसिद्ध तरनेतार मेला किस राज्य में मनाया जाता है, जो कि अभी कोविड के कारण कैंसिल कर दिया गया है। Rajasthan, Uttarakhand, Gujarat, Madhya Pradesh. And next question है, what is the capital of the country of Samoa? Samoa देश की राजधानी क्या है? सुवा, Apia, Honolulu, Kingston. यह चारों राजधानियां हैं, इन्हें भी बताना है किन किन देशों की हैं। हालांकि इसमें एक प्रांत भी है अमेरिका का। नेक्स्ट है which edition of CORPAT between India and Indonesia was held in the Indian Ocean region recently? Thirty second, thirty four, thirty six and thirty eight. And next question है which of the following area is related to Mahajan Samiti? निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र महाजन समिति से संबंधित है? Sugar industry, auto fuel policy, development of handloom या role of NABARD in RRB. अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Who has recently taken charge as the vice chief of the Indian Navy? S N Ghormade, G Ashok Kumar, Girish Luthra, Karambir Singh. Next question है which Indian recently won the Will Eisner Comic Industry Award? Rakesh Mohan, Anand Radhakrishnan, Ramesh Krishnan, Vivek Radhakrishnan. And next question है which country won all the three medal in 100 metre race in Olympic 2020? यानी 100 मीटर रेस के तीनों पदक अपने नाम किए Cuba, Jamaica, Nigeria and Kenya. And next question है which Indian female hockey player scored a hattrick on Olympic 2020? Bharat की किस महिला हॉकी खिलाड़ी ने ओलंपिक 2020 में हैट्रिक बनाई? Rani Rampal, Vandana Katiyar, Gurjeet Kaur, Nikki Pradhan. And next question है when is International Friendship Day celebrated? 30 जुलाई, 31 जुलाई, 1 अगस्त या first Sunday of August. And last question है who was the last European merchant to come to India? Bharat आने वाले अंतिम यूरोपीय व्यापारी कौन थे? फ्रांसीसी, पुर्तगीज, ब्रिटिश या डच? तो इस तरह से इन दसों प्रश्न के उत्तर दीजिएगा। आशा करता हूं कि आज का वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। और दोस्तों अच्छा लगे तो please like, share, subscribe and bell icon दबाना ना भूलें। Thank you दोस्तों।